Welcome back to my YouTube channel. Dear students, ये वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए होने वाली है जिन्होंने LEARNINGSKILLSOFAFSANA in Urdu skill लिया है। सो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इस चैनल को Subscribe करें और अभी तक अगर आपने हमारे ग्रुप्स को ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, वहां से जाके आप किसी एक ग्रुप को ज्वाइन करें जहां से मैं अक्सर पीडीएफ्स, मॉक टेस्ट्स और एजुकेशन रिलेटेड अपडेट्स आपसे शेयर करता रहता हूं। सो हम चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। इस वीडियो में हम अफसाने की तारीफ और इसके इंपॉर्टेंट MCQs को आपके साथ शेयर करेंगे। दो ही यूनिट्स है आपकी इस स्किल में। एग्जाम से पहले पहले हम इनको डिटेल में कवर करेंगे। तो पहले हम अफसाने की तारीफ जान लेते हैं। मुख्तसर अफसाना जदीद नसर की एक ख़ास सिनफ है। जहाँ पे मुझे लगेगा आपको समझ नहीं आएगा वहाँ पे मैं एक्सप्लेन करने की कोशिश भी करूँगा। अंग्रेजी में मुख्तसर अफसाना यानी शॉर्ट स्टोरी कहलाता है। यहाँ से आपको एमसीक्यू आ सकता है। जैसा कि इस नाम से जाहिर है कि ये मुख्तसर किस्सा है, इससे आम तौर पर अफसाना या कहानी भी कहा जाता है। दास्तान और नावल के मुकाबले में अफसाना बहुत मुख्तसर होता है, यानी जो दास्तान होती है या नावल होती है वो बहुत ज़्यादा तवील होते हैं, लंबे होते हैं। उसके मुकाबले में अफसाना बहुत छोटा होता है। उर्दू में मुख्तसर अफसाने का बाकायदा आगाज़ बीसवीं सदी से होता है और उर्दू में अव्वलीन नमूने प्रेमचंद, सज्जाद हुसैन यल्दरम और सुल्तान हैदर जोश के यहाँ मिलते हैं। यहाँ से भी आपका एमसीक्यू आ सकता है। प्रेमचंद ने अपने अफसानों में वतन दोस्ती और गरीबों की ज़िंदगी की अक्कासी की है। ये भी एमसीक्यू में आ सकता है। अगर आप अपने सामने एक कॉपी रखोगे वो ज़्यादा ही बेहतर रहेगा। प्रेमचंद के मशहूर अफसानों में सवा सीर गेहूं और कफन काबिल ज़िक्र है। सज्जाद हैदर यल्दरम के अफसानों में रोमानियत पाई जाती है। रोमानियत के बारे में हम एक अलग वीडियो में बात करेंगे। सुल्तान हैदर जोश ने अपने अफसानों में मुआशरत की इस्लाह को मौजू बनाया। यहाँ से भी आपको एमसीक्यू आ सकता है। जब 1936 ईस्वी में तरक्की पसंद तहरीक का आगाज़ हुआ तो इस तहरीक से भी उर्दू अफसाना निगारी को काफ़ी फ़रोग मिला। मंटू, कृष्ण चंद्र, राजेंद्र सिंह बेदी, अस्मत चुगताई ने उर्दू अफसाना निगारी को बाम उरूज तक पहुंचाया, यानी अफसाना की सिनफ को बहुत ज़्यादा मदद की, इसको बाम उरूज तक पहुंचाया, काफ़ी तरक्की दी। तकसीम मुल्क और इससे पैदा होने वाले हालात पर भी अफसाना लिखने वालों ने इस चीज़ को अपना मौजू बनाया।
अफसाना निगारों ने पेश आने वाले हालात को तंज़ का निशाना बनाया। मंटू, कृष्ण चंद्र और असमत चुगताई ने तकसीम मुल्क पर काफ़ी अच्छे अफसाने लिखे। यहाँ से भी आपको एमसीक्यू आ सकता है। बेदी ने अपने अफसानों में घरेलू ज़िंदगी को पेश किया। ये भी एमसीक्यू में आ सकता है। 1950 ईस्वी के बाद उर्दू में अलामती अफसाने लिखने का आगाज़ हुआ। अलामती अफसाना क्या होता है, इसके बारे में भी एक अलग वीडियो में हम बात करेंगे। यानी पर्दे में कही गई बात। अलामती अफसाना लिखने वालों में सरेंद्र प्रकाश, इंतज़ार हुसैन, खालिद हुसैन वगैरह मशहूर अफसाना निगार है। इनको भी आप याद रखें, ये भी एग्ज़ाम में एमसीक्यू आ सकता है। मौजूदा दौर में भी अफसाना लिखने वालों की काफ़ी तादाद मौजूद है और वो बराह रास्त अपनी बात कहने के बजाय अलामती तर्ज बयान को तरजीह दे रहे हैं। ये था इंट्रोडक्शन अबाउट अफसाना, यानी अफसाना क्या होता है। जब कंसेप्ट क्लियर होता है फिर एमसीक्यू भी आराम से इंसान सॉल्व कर देता है। तो इसके बाद हम इसके कुछ इंपॉर्टेंट MCQs को भी आपके साथ शेयर करते हैं। सो पहला जो क्वेश्चन है, रूठी रानी किस अजीम अफसाना निगार की किताब है और इसकी मौत के बाद शाया हुई? इसका राइट आंसर है डी पार्ट प्रेमचंद। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, आखिरी आदमी किसका अफसाना है? इसका राइट आंसर है B part Intizar Hussain. Next question, next जो क्वेश्चन है, इनमें से, इनमें बेदी का अफसाना कौन सा है? इसका राइट आंसर है सी पार्ट लाजोंती। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, इनमें रामलाल का अफसाना कौन सा है? इसका राइट आंसर है ए पार्ट नई धरती पुराने लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, नूरतन उपेंद्रनाथ अशक का अफसानी मजमुआ है। आधे घंटे का खुदा किसका अफसाना है? इसका राइट आंसर है डी पार्ट कृष्ण चंद्र। ये कृष्ण चंद्र का अफसाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, पर्दे के पीछे गेंदा बेकार किसके अफसाने है? इसका राइट आंसर है डी पार्ट असमत चुगताई। ये सारे असमत चुगताई के अफसाने हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, मुख्तसर अफसाने का आगाज किस सन में हुआ? मैंने पहले ही बताया, ये क्वेश्चन भी एमसीक्यू में आ सकता है। तो इसका राइट आंसर है बी पार्ट बीसवें सदी। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, जिंदगी के मोड़ पर किसका अफसाना है? इसका राइट आंसर है D part Krishan Chandra. Next question है, इनमें तकसीम वतन पर कौन सा अफसाना है? इसका राइट आंसर है B part Toba Tek Singh.
नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, मंटू के अफसाने का नाम बताए। इसका राइट आंसर है ए पार्ट काली शलवार। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, आखिरी कोशिश किसका अफसाना है? इसका राइट आंसर है A part Hayatullah Ansari. Next question है, घसीटा किस अफसाने का किरदार है? इसका राइट आंसर है सी पार्ट आखिरी कोशिश। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, आपा किस का अफसाना है? इसका राइट आंसर है C part Mumtaz Mufti. Next question जो है, मंजिल मंजिल किसका अफसाना है? इसका राइट आंसर है C part Manto. Next question जो है, महालक्ष्मी का पुल किसका अफसाना है? इसका राइट आंसर है C part Krishan Chandra. Next question जो है, रईस खाना किसका अफसाना है? इसका राइट आंसर है B part Ahmad Nadeem Qasmi. So dear students, I hope कि वीडियो आपके लिए यूजफुल साबित हो। इसकी पीडीएफ भी मैंने अपलोड की है, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, वहां से जाके आप इसका पीडीएफ भी डाउनलोड कर सकते हो। सो नेक्स्ट वीडियो में फिर मुलाकात होगी, टिल then take care.